Good morning student, आज हम ये हिंदी का चैप्टर 9 पढ़ेंगे यह दीपावली मेरे दोस्त नंदु के पिता पटाखों का प्यापार करते हैं प्यापार मतलब विविसाय करते हैं, कांग करते हैं किसका पटाखों का पटाखों को सेल करने का, बेचने का मैंने पटाखे के लिए 200 रुपे मम्मी से लिए और अपने जेब खर्ष से बचाए 200 रुपे भी जेब मैं रखकर नंदु के घर की ओर चल दिया मतलब पटाखे के लिए 200 रुपे मम्मी से लिए और 200 रुपे जेब खर्ष मिलता है ना घर से खाने पीने के लिए तो वो उसमें से भी बचा कर 200 रुपे खटे कर लिए तो टोटल 400 रुपे हो गए तो वो 200 रुपे भी जेब में रखकर नंदू के घर की ओर चल दिया नंदू के घर एक औरत बैठकर रो रही थी जब वह नंदू के घर पहुचा तो नंदु के घर पर एक औरत बैठकर रो रही थी वो नंदु की बहन से 300 रुपए उधार मांग रही थी नंदु की बहन ने कहा देखो बाई मम्मी घर पर नहीं है हमारे यहां काम करते अभी तुम्हें 10 दिन ही हुए है उनसे बिना पूछे तो मैं 300 रुपए कैसे देदू तुम इंतिजार कर लो पर मैं तो इंतिजार नहीं कर सकती जब तक तो मेरा बेटा मर जाएगा उसका बेटा बीमार था उसका जो नंदु के घर पर जो बाई थी औरत थी जो बैठी हुई थी जो काम करती थी तो उसका जो बेटा था वो बहुत बीमार था उसके लिए वह 300 रुपए उससे उधार माँग रही थी करजा माँग रही थी तो नंदु की बेट ने का कि मेरी मम्मी घर पर नहीं है तो मैं तुम्हें कैसे हो 300 रुपए उधार दे दू अभी तुम्हें मेरे घर पर काम करती है दस दिन ही हुए है तो बोली अगर मैं तुमारी मम्मी का इंतिजार करूंगी तो मेरा बेटा मर जाएगा वा आसु पहुंचती हुई घर से बहाँ निकल गई मैंने उसे रोकर डॉक्टर का पर्चा देखा पर्चा देखकर मैंने कहा तुम मेरे साथ चलो मैं दवाएं अभी दिलवा देता हूँ फिर तुमारे साथ डॉक्टर के पास भी चलूँगा दवाएं लेकर हम डॉक्टर के पास पहुँचे जब दवाई ले ली उस के बेटे की तो फिर डॉक्टर के पांच पहुँचे कमपाउंडर बोला परेशान मत हो डॉक्टर के साथ जो लोग कमपाउंडर होता है वो दवाई बगेरा देखता है इंजेक्शन लगाता है तो वह बोला कि परेशान मत हो तुमारा बेटा ठीक है डॉक्टर साहब ने अपने पास से इंजेक्शन लगाया है गुलुकोज भी उसे चड़ाया जा रहा है क्या करती साहब कहीं से इंतिजाम नहीं कर पाई तो जो वह भाए थी जिसका लड़का बीमार था वो डॉक्टर से बोली कि क्या करती साहब कहीं इंतिजाम नहीं कर पाई देव दूर्द की तरह या बच्चा मुझे मिल गया इसी ने मुझे सब दवाईं खरीद कर दी है मैं तो इसे जानती भी नहीं हूँ दीपावली के लिए पठा के खरीदने बाजा जा रहा था उन रुपेओं से उसने मुझे दवा दिलवा दी है शाबाज बेटे तुम बहुत अच्छे हो किया तुमारे घर अब तुम्हें डाट नहीं पड़ेगी कमपाउंडर ने पूछा कमपाउंडर ने उस बच्चे को पूछा कि बेटा शाबाज तुमने बहुत अच्छा काम किया है तुमने किसी की जान बचाई है दवाई दिलवाई है तो काम तो तुमने बहुत अच्छा किया है लेकिन इस काम के लिए तुम्हें तुम्हारे घर पर डाट तो नहीं पड़ेगी तो वह बच्चा बोला कमपाउंडर साहब ये रुपए तो कल तक पटाके बम के रूप में जल कर दुआ बन जाते हैं जब हम पटाके खरीते हैं पैसा कर्श करते हैं पटाके खरीते हैं फिर वह पटाके को हम फोड़ते हैं जल जाते हैं तो वह क्या हो जाते हैं सब वेस्ट हो जाते हैं तो पैसा क्या है उसने बताया कि पटाके बम के रूप में जल कर दुआ बन जाते हैं मम्मी कहती है कि पटाखेव धन की बर्बादी तो है ही इनसे प्रदूशन भी फैलता है जलने तता आग लगने का खत्रा भी बना रहता है मेरे इन रुपियों का उप्योग देकर मम्मी बहुत खुश होंगी बचे हुए रुपए मैंने बाई को देते हुए कहा तुम्हारा बेटा अब ठीक है मैं जा रहा हूँ हो सका तो कल फिर आऊंगा बेटा तुम्हारे ये रुपए थोड़े थोड़े करके तुम्हें लोटा दूँगी जो वो बाई थी उसने उस बेटे को बोला कि बेटा मैं तुम्हारे ये पैसे ये रुपए थोड़े थोड़े करके वापस कर दूँगी घर में आते ही मा ने पूछा तू तू तो पटाखे लेने गया था खाली हाथ क्यों लोटाया मा आप कहती है न अधिक पटाखे छोडाना रुप्यों का दुआ उडाना है मैंने आज रुप्यों से एक गरीब बीमार बच्चे को दवा दिलवा दी है सच मा वे रुपय एक गरीब मा के आशू पहुचने के काम आई है यह दीपावली मुझे हमेशा याद रहेगी पूरी बात सुनकर मेरी मा की आँखों में भी इसने के दीप जल उठे मतलब उसकी मा बहुत खोश हुई और खोशी के उसकी आँखों में आशू आगे और उसकी आँखों में प्रेम भराया और वो दीप जल उठे तो यह चैप्टर आपका यहां फिनिश होता है इसकी एक्सरसाइस वक्त में आपको सेंड करूंगी नोटबुक का कारे आपको नोटबुक में करना है और टेक्सबुक का कारे आपको टेक्सबुक में करना है तो थेंक यू